The bright fortnight of waxing moon has begun. Fortnight का मतलब क्या होता है? टू वीक्स का टाइम, यानी कि फोर्टीन डेज़ के टाइम को हम fortnight बोलते हैं। जैसे हमारा वन वीक सेवन डेज़ का होता है, fortnight हमारे फोर्टीन डेज़ का होता है। hindi में इसे पखवाड़ा बोलते हैं शायद। अब नेक्स्ट जो थिंग है इस सेंटेंस में है वो है waxing moon. Waxing का मतलब होता है रिमूवल ऑफ बॉडी हेयर्स, ये पता होता है सबको। वैक्स स्टिकी सा सब्सटेंस होता है, कैंडल जिस चीज़ की बनी होती है वैसे स्टिकी सी चीज़ें होती हैं जो वैक्स होती हैं। ये waxing moon के साथ क्या कर रहा है? तो waxing का जो मतलब होता है किसी चीज़ का साइज़ में लार्जर होते जाना, स्ट्रॉन्गर होते जाना, इसे हम waxing बोलते हैं। तो waxing moon का मतलब होता है कि जो अमावस्या की रात होती है उसके बाद मून जो धीरे धीरे बढ़ता जाता है और इवेंचुअली जो फुल मून नाइट आती है, चांदनी रात आती है, तो इस जो बीच बीच का ये जो प्रोसेस हुआ, बढ़ता हुआ मून हुआ जिसका साइज़ ग्रेजुअली धीरे धीरे बिगर हुआ जा रहा हमें दिख रहा होता है, तो उसे हम waxing moon कहते हैं। और इसका ही अपोजिट होता है वो waning moon, जो कि चांदनी रात के बाद धीरे धीरे मून घटता जाएगा और धीरे धीरे से एकदम से हमें नहीं दिखाई देगा, तो ये उस प्रोसेस को waning बोलते हैं। वेन का मतलब ही होता है किसी चीज़ का स्ट्रेंथ कम होता जाना वाला जो प्रोसेस होता है उसको waning बोलते हैं। तो वो हो गया हमारा waning moon. Okay, and moon की बात हो रही है तो new moon क्या होता है? तो uh, जो वो मून का वो जो फेज होता है जो जब हमें मून नहीं दिखाई देता है तो उसे हम new moon कहते हैं। यानी कि वो अमावस्या वाली रात के टाइम जो वो मून होता है हमें नहीं दिखाई देता है, उस टाइम को हम new moon कह सकते हैं। अच्छा, हमें ये पढ़ते हुए मिलता है कहीं कि waxing and waning of life, एक फ्रेज है waxing and waning of life. तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब वही होता है जो hindi में हम यूज़ करते हैं, ज़िंदगी के उतार चढ़ाव के लिए को ही हम english में ये कह सकते हैं कि waxing and waning of life.